नमस्कार, सलाम। NewsClick के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। मैं हूँ mukul saral. आज शहीद आजम क्रांति के महानायक भगत सिंह का जन्मदिन है। पूरा देश उन्हें याद कर रहा है, सलाम कर रहा है। कल किसानों ने भी उन्हीं की प्रेरणा से भारत बंद के तौर पर अपने आंदोलन को इतना तेज किया कि सरकार के माथे पर बल पड़ गए। सरकार लगातार ये कोशिश कर रही है कि इस आंदोलन को सिर्फ तीन राज्यों के किसानों के आंदोलन पर देखा और प्रचारित किया जाए, लेकिन किसानों के समर्थन में जिस तरह से यूपी से लेकर केरल तक बंद हुआ, उससे सरकार की नींदें उड़ गई हैं। इस पर विस्तार से बात करने से पहले आइए एक नज़र डालते हैं आज की सुर्खियों पर। किसानों के भारत बंद से मोदी सरकार में हलचल, किसानों को देश भर में मिला समर्थन। तीन लोकसभा सीटों और तीस विधानसभा सीटों के लिए उपचुनाव की तारीखों का ऐलान। शहीद आजम भगत सिंह की एक सौ चौदहवीं जयंती, आज अपने हीरो को याद कर रहा है पूरा देश। 201 दिन बाद 20,000 से कम आए कोरोना के मामले, छह महीने बाद 200 से नीचे आया मौत का आंकड़ा। अब खबरें विस्तार से। तीन कृषि कानून के खिलाफ किसानों ने सोमवार को 10 घंटे का भारत बंद बुलाया था, जिसका असर यह हुआ कि सरकार काफी बेचैन नजर आ रही है। जी हां, ये सच है। देश भर में भारत बंद को जिस तरह से समर्थन मिला और गोदी मीडिया ने जिस तरह जाम को हेडलाइन बनाया, आप उससे ही समझ सकते हैं कि सरकार में कितनी बेचैनी है। भारत बंद को मिले जन समर्थन की देर रात तक रिपोर्टें आती रहीं। आज भी इस सिलसिले की तस्वीरें साझा हो रही हैं। केवल किसान ही नहीं बल्कि समाज के अलग-अलग वर्गों ने इसमें बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया, जैसे कि जैसे कि ये कोई दूसरा आज़ादी का आंदोलन हो, जिसमें क्या किसान, क्या मजदूर, क्या छात्र और क्या महिलाएं, सब लोग बढ़ चढ़कर शामिल हुए। देश के अधिकतर हिस्सों से किसानों के समर्थन में आवाज़ें आईं। आंध्र प्रदेश, असम, बिहार, छत्तीसगढ़, दिल्ली, गुजरात, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, झारखंड, केरल, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, ओडिशा, पांडिचेरी, पंजाब, राजस्थान, तमिलनाडु, तेलंगाना, त्रिपुरा, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और पश्चिम बंगाल में सैकड़ों स्थानों पर सभाएं हुई। सैकड़ों राजमार्गों राजमार्गों पर मार्च निकाले गए। किसान मोर्चा ने अपने बयान में कहा कि इस बंद के आह्वान को पहले की तुलना में अधिक व्यापक जन समर्थन मिला है। लगभग सभी विपक्षी पार्टियों ने इस भारत बंद को बिना किसी शर्त के अपना समर्थन दिया। इस भारत बंद की सफलता से भाजपा के अंदर हलचल है। खासकर आने वाले यूपी चुनाव में इससे पड़ने वाले प्रभाव को लेकर भाजपा काफी चिंतित नजर आ रही है। इसी के साथ देश भर में लाखों नौजवान छात्रों ने एक मेगा ट्विटर कैंपेन किया, जहां 40 लाख से अधिक ट्विटर ट्वीट्स के साथ रेलवे के छात्रों ने अपनी पीड़ा को जाहिर किया। पीड़ा परीक्षा की, पीड़ा भर्ती ना होने की, पीड़ा बेरोजगारी की। अब बढ़ते हैं दूसरी खबर की ओर। आज चुनाव आयोग ने 14 राज्यों में होने जा रहे उपचुनाव की तारीखों का ऐलान कर दिया है। इनमें तीन लोकसभा सीटों और 30 विधानसभा सीटों पर चुनाव होने जा रहे हैं।
इन चुनाव के लिए आगामी 30 अक्टूबर के दिन वोटिंग होगी, जिसके परिणाम 2 नवंबर को आएँगे। चुनाव आयोग का दावा है कि उसने चुनाव की तारीख की घोषणा करने से पहले कोरोना महामारी, बाढ़, त्यौहार आदि सभी का ध्यान रखा है। चुनाव आयोग के अनुसार पश्चिम बंगाल की चार विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने हैं, तो वहीं असम में पाँच और मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश और मेघालय की तीन तीन सीटों पर उपचुनाव होंगे। इसके साथ ही राजस्थान, बिहार और कर्नाटक की दो दो विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होंगे। तो वहीं मिजोरम, तेलंगाना, नागालैंड, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश और हरियाणा की एक एक सीट पर उपचुनाव होंगे। इन तीस विधानसभा सीटों के अलावा तीन लोकसभा सीटों पर भी चुनाव होने हैं। जिन तीन लोकसभा सीटों पर उपचुनाव कराए जाने हैं, इनमें एक सीट केंद्र शासित प्रदेश दादर और नगर हवेली से दमन दीव है, दूसरी हिमाचल प्रदेश की मंडी लोकसभा सीट है और तीसरी मध्य प्रदेश की खंडवा सीट है। इन सभी उपचुनाव का रिजल्ट 2 नवंबर को घोषित किया जाएगा। और अब बात आज़ादी के मतवाले की। आज पूरा देश आज़ादी के मतवाले शहीद आज़म भगत सिंह को याद कर रहा है, जिनकी शहादत ने एक ऐसी लौ जलाई कि आज हम एक आज़ाद मुल्क में सांस ले रहे हैं। देश के लिए अपने प्राणों को न्यौछावर करने वाले शहीद भगत सिंह की आज एक सौ चौदहवीं जयंती है। भगत सिंह को सलाम करते हुए उसी दौर के एक अज्ञात शायर के हौसले और उम्मीद भरे ये दो शेर आपके सामने। है अभी तैयार मर मिटने को मस्ताने बहुत, हैं अभी तैयार मर मिटने को मस्ताने बहुत, लिखे जाएँगे हमारे खून से अफसाने बहुत, और उनकी कुर्बानी कभी बेसूद जा सकती नहीं, सर कटाने आएँगे मक्तल में दीवाने बहुत। एक सौ चौदहवीं जयंती के मौके पर न्यूज़ क्लिक अपने हीरो, देश के हीरो भगत सिंह को याद करता है और उन्हीं की पसंदीदा शेर के जरिए उन्हें सलाम पेश करता है। रहेगी आबो हवा में ख्याल की बिजली, रहेगी आबो हवा में ख्याल की बिजली, ये मुश्ते खाक है फानी, रहे रहे न रहे। अब बात कोरोना की। कोरोना से आज की, आज भी पूरी दुनिया प्रभावित है। भारत में भी दूसरी लहर ने देश की स्वास्थ्य व्यवस्था की लाचारी को सबके सामने ला दिया था, लेकिन अब कोरोना मामले कुछ थमने लगे हैं। पिछले 201 दिन बाद आज 20,000 से कम नए कोरोना मामले सामने आए हैं। हालांकि ये आंकड़ा भी कोई कम नहीं है और सतर्कता ज़रूरी है। वहीं देश में मौत के आंकड़े भी पिछले छः महीने में सबसे कम आए हैं। पिछले छः महीने में ये पहली बार है जबकि देश में कोरोना से होने वाली मौतों का आंकड़ा 200 से कम रहा है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा 28 सितंबर को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के अट्ठारह नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से पिछले 24 घंटों में एक मरीजों की मौत हुई है, जो पिछले छह महीने में सबसे कम है। इस प्रकार देश में कोरोना संक्रमण के मामलों की कुल संख्या बढ़कर तीन करोड़ छत्तीस लाख सत्तानवे हज़ार पाँच सौ इक्यासी हो गई है, जिनमें से अब तक चार लाख सैंतालीस हज़ार तीन सौ तिहत्तर लोगों की मौत हो चुकी है। और चलते चलते उस दादरी कांड को याद करते हैं जिसमें पीड़ित परिवार को आज तक न्याय नहीं मिला। उत्तर प्रदेश में दादरी के बिसाहड़ा गांव के अखलाक हत्याकांड को आज पूरे छह बरस हो गए हैं। साल 2015 में आज ही की तारीख 28 सितंबर के दिन गोमांस की अफवाह फैलाकर एक भीड़ जुटाई गई और इस उग्र भीड़ ने मोहम्मद अखलाक को, मोहम्मद अखलाक नाम के एक बुजुर्ग को उन्हीं के घर में घुसकर पीट पीट कर मार डाला। आज छह बरस बाद भी उनके परिवार को इंसाफ का इंतज़ार है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। हमारी खबरों को विस्तार से पढ़ने के लिए आप हमारी वेबसाइट न्यूज़ क्लिक पर विजिट कर सकते हैं। हमारे फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पेज को लाइक कर सकते हैं। इसके अलावा आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। हमसे जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। शुक्रिया।